दोस्तों, एक समय था जब ब्रिटिशर्स के कई क्लब और यू के के डाउनिंग स्ट्रीट पर लिखा था dogs and Indians are not allowed. और दोस्तों मैं सत्तर सालों बाद आज देखिए डाउनिंग स्ट्रीट में इंडियन पी एम और डॉग्स दोनों ही राज करते हैं। दरअसल ये बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जे आर डी टाटा तक को भी इस इंसल्ट से गुजरना पड़ा था जब वो एक बार यू के विजिट पर थे और वहां पर विजडम होटल में गए थे। उस इंसल्ट के बाद ही जे आर डी टाटा ने विजडम होटल से बहुत ही बेहतरीन और लग्जरियस होटल बनाने का सोचा था और महज चंद सालों बाद उन्होंने ताज होटल बनवाया जो कि वर्ल्ड के मोस्ट लग्जरियस होटल्स में से एक है आज, और विजडम से तो लाखों गुना सुंदर है ताज होटल। हालांकि जे आर डी टाटा यहीं नहीं रुके, उन्होंने ये बात ठान ली थी कि वो इंडिया का दबदबा एक दिन यू के में बढ़ाएंगे। लेकिन दुख की बात तो ये है कि वो जल्दी हमें अलविदा कह गए, लेकिन उनके लक्ष्य को और उनकी सोच को उनके बेटे और उनके ग्रैंडसन ने पूरा किया। यहाँ तक कि सर ratan tata भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हैं आज। इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल ये भी है कि आज यू के में जितने भी लोग चाय पीते हैं वो अधिकतर टाटा की ही होती है। यहाँ तक कि जो स्टील है वो भी टाटा की ही है। इतना ही नहीं, लगभग तीन करोड़ से ज्यादा कार है यू के में, जिसमें से पांच लाख कारें तो अकेले टाटा की है, वो भी जैगवार और लैंड रोवर की। मतलब टेटली टी और टाटा स्टील यूरोप जो पहले ब्रिटिश स्टील थी उसे टाटा ने खरीदा और अपना बना लिया। वहीं Tata consultancy service, Jaguar Land Rover, Tata communication, Tata chemicals Europe जिसे पहले ब्रूनर माइंड के नाम से जाना जाता था, इसे भी पूरी तरह एक्वायर करके आज टाटा केमिकल्स यू के की सबसे बड़ी केमिकल कंपनी बन गई। और आखिरी में जे आर डी टाटा का रिवेंज पूरा करते हुए I S C L यानी ताज होटल बनवाया, वो भी यू के में, जिसके तहत टाटा यू के यू के में साठ हजार से ज्यादा लोगों को रोजगार दे रहा है। जिस वजह से दोस्तों आपको बता दें कि आज अगर गलती से भी टाटा ने यू के से हाथ पीछे खींच लिया ना, तो आज यू के में तीन से पांच प्रतिशत लोग एक झटके में बेरोजगार हो जाएंगे और यू के की जी डी पी रातों रात नीचे आ जाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि सिर्फ अकेले टाटा स्टील का यू के में पंद्रह पॉइंट पिछहत्तर बिलियन डॉलर का मार्केट कैपिटल है। वेल दोस्तों, स्वागत है आपका एक और जबरदस्त और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। आज की इस वीडियो में यही जानेंगे कि दुनिया में कितने देश है जहां टाटा का सिक्का चलता है। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट gaurav kashyap और आप देख रहे हैं A G K top ten. Well दोस्तों, इसी तरह अगला देश है साउथ कोरिया और यहाँ पर भी टाटा ने अपना सिक्का जमाया हुआ है, क्योंकि आपने डाइवो ट्रक का तो नाम सुना ही होगा। दरअसल ये एक साउथ कोरियन कंपनी है जिसे दो हज़ार चार में टाटा ने पूरी तरह से एक्वायर कर लिया है और आज डाइवो की पेरेंट कंपनी टाटा ही है। हालांकि आज भी डाइवो की मैन्युफैक्चरिंग साउथ कोरिया में ही होती है और वहीं से यू ए ई, ओमान, कुवैत, कतर और सऊदी अरब समेत पाकिस्तान जैसे देशों में सप्लाई होता है, जिसका सालाना रेवेन्यू पचास पॉइंट सात मिलियन डॉलर का है। और इसी वजह से आज Tata Daewoo second largest heavy commercial vehicle manufacturer है साउथ कोरिया की। क्योंकि अगर सीधी भाषा में समझे तो अगर टाटा ने कोरिया से हाथ पीछे खींच लिया तो सैकड़ों लोगों की नौकरी तो जाएगी, साथ ही साउथ कोरिया में हैवी व्हीकल की अकाल आ जाएगी। हालांकि दोस्तों टाटा की महानता तो यहाँ पर देखने को मिलती है। आज भी टाटा डाइवो के प्रेसिडेंट और सी ई ओ एक कोरियन ही है, किम वोंग शिन। वहाँ पर चेयरमैन नटराजन चंद्रशेखरन है। खैर इस सूची में अगला देश है थाईलैंड, जहां Tata Motors, Tata Steel, T C S, Tata Daewoo और टाटा कंज्यूमर्स, जो कि टाटा के लीडिंग कंपनीज में से एक है, वो थाईलैंड में अपना सिक्का जमा कर रखी है। अब समझते हैं वो कैसे। दरअसल Tata Steel Thailand P L C Thailand में अकेले चालीस प्रतिशत स्टील की आपूर्ति करती है। वहीं टाटा मोटर्स थाईलैंड के लिए जेनॉन डीजल और स्पेशली सी एन जी कार्स बनाती है, जो कि थाईलैंड में सबसे ज्यादा यूज की जाती है। और अब तो टाटा मोटर्स ई वी का प्लांट थाईलैंड में भी बिछाने का प्लान कर रही है। और तो और दोस्तों आपको बता दें कि टाटा स्टील उन्नीस सौ सतासी से ही थाईलैंड की one of the leading manufacturing steel company रही है। वहीं टी सी एस थाईलैंड के बैंक्स को आउटसोर्सिंग और डिजिटल समेत I T service provide करती है। वहीं अकेले टाटा स्टील का थाईलैंड में चार सौ दस मिलियन डॉलर का मार्केट कैप है। खैर अब वक्त है अगले देश में जाने का, जो है बांग्लादेश। और दोस्तों यहाँ भी टाटा का सिक्का चलता है आज। दरअसल ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आप बांग्लादेश जाते हैं और वहां पर आप दस गाड़ियों को चलते हुए देखते हैं रोड पर, तो उसमें से दो गाड़ी तो टाटा की होगी, चाहे वो कार सेगमेंट में हो, ट्रक सेगमेंट में हो या पिकअप सेगमेंट में हो। वहीं टाटा इंडिगो ई सी एस बांग्लादेश की one of the most selling cars है। मतलब व्हीकल सेक्टर में टाटा ने बांग्लादेश में अकेले बीस प्रतिशत की पकड़ बनाई हुई है। वहीं टाटा कंज्यूमर्स भी बांग्लादेश में लीडिंग ब्रांड्स में से एक है, जिसमें कॉफी और चाय पत्ती शामिल है। और बांग्लादेश के हाई डिमांड के चलते ही टाटा ने टाटा टी प्रीमियम चाय पत्ती का छोटा दाना और बोरो दाना हाल ही में बांग्लादेश में भी लॉन्च किया है, जिस वजह से आपको बता दें अकेले टाटा मोटर्स बांग्लादेश में आठ हजार लोगों को रोजगार देती है। वहीं टोटल एम्प्लॉयमेंट का ये आंकड़ा बांग्लादेश में पंद्रह से सोलह हजार का है। यानी दोस्तों इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि टाटा ने अगर बांग्लादेश से हाथ पीछे खींचा तो गाड़ी समेत लगभग चार प्रतिशत लोग बेरोजगार हो जाएंगे आज। खैर हमारे टाटा दरिया दिल ऐसा कभी नहीं करेंगे। लेकिन इसी तरह एक और देश है, खैर अगला देश है स्पेन। दोस्तों स्पेन में पहले से तो टाटा का सिक्का चलता ही था, साथ ही भविष्य में भी अपना सिक्का बनाए रखने के लिए tata group स्पेन में ई वी का प्लांट बिछा रहा है, स्पेन के जुआरा में, जिसके लिए टाटा ने स्पेन में नौ सौ अट्ठावन पॉइंट सैंतालीस मिलियन डॉलर का निवेश किया है फरवरी दो हज़ार तेईस में। वहीं टाटा कम्युनिकेशन पूरे स्पेन में ए डी एस एल और ब्रॉडबैंड की फैसिलिटीज देता है। वहीं टी सी एस अकेले स्पेन में एक हज़ार से ज्यादा एसोसिएट को रोजगार देती है, जिसमें तीस प्रतिशत से ज्यादा तो वुमेन्स को चांस दिया गया है। हालांकि इसके अलावा टाटा मोटर्स, टाटा केमिकल्स और जैगुआर लैंड रोवर जैसे टाटा की कंपनी स्पेन में ग्यारह हजार से ज्यादा लोगों को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से रोजगार दे रही है। वहीं हिस्पानो, जिसकी स्पेन में सारी बसें चलती है, उसे भी टाटा ने दो हज़ार नौ में ही पूरी तरह से एक्वायर कर लिया था, जिसके बाद स्पेन में चलने वाली लगभग हर बस टाटा की ही हो गई है। वहीं टाटा एलेक्सी भी स्पेन में एक बड़ी डिजिटल और ए आई कंपनी मानी जा रही है आज। मतलब टाटा ने गलती से भी हाथ खींचा तो स्पेन में बेरोजगारी तो आएगी, साथ ही बस यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी भयंकर क्राइसिस देखने को मिल सकती है स्पेन में। लेकिन यकीनन टाटा कभी ऐसा नहीं करेंगे। लेकिन इससे भी बड़ा सिक्का है टाटा का साउथ अफ्रीका में। टाटा के टाटा केमिकल्स का साउथ अफ्रीका में जबरदस्त पकड़ है, क्योंकि टाटा केमिकल्स डरबन के पोर्ट में स्थित है आज, जिस वजह से टाटा केमिकल लार्जेस्ट इंपोर्टर है केमिकल सोडियम कार्बोनेट का। और वहीं टाटा के ट्रक्स की तो कुछ ज्यादा ही डिमांड है साउथ अफ्रीका में। वहीं इंडिया के बाद टाटा नेक्सॉन सबसे ज्यादा साउथ अफ्रीका में ही खरीदी गई है। हालांकि इसके अलावा टी सी एस, टाटा कम्युनिकेशन और Tata consumer products South Africa की one of the leading companies है, जिस वजह से आज कुल मिलाकर अकेले टाटा साउथ अफ्रीका की टोटल इकोनॉमी का तीन प्रतिशत का हिस्सेदार बन गया है। इतना ही नहीं दोस्तों, मिडल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका के रीजन में टाटा ने बारह हजार से ज्यादा लोगों को रोजगार दे रखा है। अगर टाटा ने साउथ अफ्रीका से जरा सा भी हाथ पीछे खींचा तो अफ्रीका की पूरी इकोनॉमी कोलैप्स हो जाएगी, क्योंकि टाटा का अकेले साउथ अफ्रीका में दस लाख इक्यावन हजार पांच सौ अट्ठाईस मिलियन डॉलर का मार्केट कैप है आज। लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका तो छोड़िए, अगला देश तो आपके पैरों के नीचे से जमीन ही सरका देगा, क्योंकि अगला देश है चाइना। लेकिन ये बात तो आप भी मानते हैं कि चीन एक नंबर का चोर देश है, जिसको दुनिया के हर प्रोडक्ट को चोरी करके फिर उसकी कॉपी बनाने की जबरदस्त आदत है, जिस वजह से हमने इस पे एक वीडियो भी बना रखी है कि चीन चोर है और उसके दस सबसे बड़े सबूत दिए। आप चाहें तो हमारे चैनल पर जाके उस वीडियो को देख भी सकते हैं। क्योंकि टाटा मोटर्स कंपनी अपने रेवेन्यू का अस्सी प्रतिशत से अधिक अपनी एसोसिएट कंपनी जैगवार और लैंड रोवर से प्राप्त करती है। दरअसल जो शेयर बाजार में होंगे उन्होंने ये बात शायद नोटिस किया होगा कि टाटा मोटर्स का शेयर काफी तेजी से बढ़ रहा है पिछले दो सालों से। दरअसल उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है मार्च दो हज़ार इक्कीस की तिमाही में टाटा मोटर्स काफी प्रॉफिटेबल कंपनी बन गई थी, क्योंकि चीन में इसकी डिमांड काफी तेज हो गई थी, वो भी luxury vehicle manufacturing, sports car और एस यू वी कार segment में। हालांकि इसके अलावा टाटा स्टील भी चाइना में भारी एक्सपोर्ट करता है। हालांकि अब हमारे कई दोस्त सोच रहे होंगे कि चाइना में टाटा कैसे, और कईयों को तो विश्वास भी नहीं हो रहा होगा। तो आपको बता दें उन्नीसवीं सेंचुरी से ही tata group के चीन के साथ संबंध रहे हैं, यानी वहाँ बिजनेस रिलेशंस रहे हैं। यानी तब से जब जमशेदजी टाटा ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में अपना करियर शुरू किया था, और तब शायद आपको ध्यान हो, तब चाइना के पास ना तो कोई इतनी बड़ी बड़ी कंपनी आती और ना ही कोई इतना डेवलप नेशन था वो। जी हाँ दोस्तों, हम बात करें नॉर्थ अमेरिका की। हालांकि दोस्तों जो ये जानते हैं कि नॉर्थ अमेरिका में कौन कौन से देश आते हैं वो दस बीस सेकंड स्किप कर सकते हैं, लेकिन जो नहीं जानते उन्हें बता दे कि नॉर्थ अमेरिका में बरबडास, बहामास, कनाडा और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इन सभी देशों को नॉर्थ अमेरिका में काउंट किया जाता है और यहाँ भी tata group की बेहतरीन पकड़ है। दरअसल आपको बता दें tata group की उपस्थिति नॉर्थ अमेरिका में आज से नहीं है, बल्कि सत्तर सालों से भी अधिक वर्षों से है, जिस वजह से आज नॉर्थ अमेरिका में टाटा की तेरह कंपनीज है और पैंतीस हजार से भी ज्यादा एम्प्लॉयज को टाटा ने वहाँ जॉब प्रोवाइड कर रखा है। मतलब यहाँ काम करने वाली टाटा की मेन कंपनीज हैं T C S, Jaguar Land Rover, टाटा कम्युनिकेशन जो कनाडा की सबसे बड़ी टेलीकॉम प्रोवाइडर भी है आज, टाटा टेक्नोलॉजी, टाटा स्टील और टाटा केमिकल समेत टोटल तेरह कंपनीज टाटा की नॉर्थ अमेरिका में आज भी बेहतरीन पकड़ के साथ लगातार वर्किंग में। अगर आप में से कोई यू एस ए गया है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने वहां पे टाटा का क्या देखा है या नहीं देखा है, जो भी। और अब नंबर वन पर आता है जो देश टाटा के बिना चल ही नहीं सकता, जिस देश के हर नागरिक को टाटा पर सबसे ज्यादा गर्व है, वो है अपना महान देश भारत। क्योंकि अकेले टाटा इंडिया की टोटल इकोनॉमी का दो पॉइंट पाँच प्रतिशत से चार प्रतिशत का हिस्सेदार रहता है उसकी जी डी पी में। और इसका सबसे बड़ा सबूत है अकेले टी सी एस ने इस साल ग्यारह हजार पाँच सौ छत्तीस करोड़ का टैक्स दिया है इंडियन गवर्नमेंट को। वहीं कई चैरिटी और फाउंडेशन भी टाटा ट्रस्ट इंडिया में ऑपरेट करती है। हालांकि दोस्तों जो थोड़ा डीप में जानना चाहते हैं उन्हें बता दे कि अकेले tata group के पास चालीस से ज्यादा सब्सिडरीज कंपनी है, वहीं टाटा सन्स के पास पच्चीस प्लस, यानी अगर टोटल कर दिया जाए छोटी बड़ी कंपनीज, सब्सिडरीज, माइनर स्टेक्स और टाटा की होल्डिंग्स को मिलाकर टाटा अकेले तीन सौ से ज्यादा कंपनीज को ऑपरेट करता है इंडिया में, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में मौजूद है। इतना ही नहीं दोस्तों, आपको बता दें कि टाटा इंडिया की तीसरी सबसे बड़ी कंपनी है जो भारत में रोजगार देती है रेलवे और पोस्ट ऑफिस के बाद। और लास्ट डाटा के अकॉर्डिंग ओवरऑल नौ लाख पैंतीस हजार प्लस लोगों को टाटा इंडिया में रोजगार दे रहा है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से। और तो और दोस्तों आपको बता दें रिलायंस बेशक से भारत की सबसे बड़ी कंपनी है, पर रेवेन्यू टाटा का बड़ा है, क्योंकि रिलायंस का रेवेन्यू एक सौ बीस बिलियन डॉलर का है, वहीं टाटा का रेवेन्यू एक सौ अट्ठाईस बिलियन डॉलर का है, जिसके लिए टाटा को एक लाइक तो बनता है। वैसे हमारे जो दोस्त ratan tata के फैन है वो कमेंट में love you Ratan Tata sir जरूर लिखिएगा। और अगर इनके बारे में आप और डिटेल में जानना चाहते हैं कि टाटा के कितने इंस्टीट्यूट है, टाटा कहाँ कहाँ चैरिटी करता है, कब कब टाटा ने किस विदेशी कंपनी को डूबने से बचाया और भारत की कितनी कंपनियों पर पकड़ है टाटा की, इन सब के बारे में हर डिटेल की जानकारी आप इस प्लेलिस्ट पर सिर्फ एक क्लिक करके देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं इसी तरह की और जबरदस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।